आपको आपको यह क्लास के वीडियो को चैक है और जो कि ही हमारा हम बात कर रहे थे topic में हमारे पास ही थीट Most इ capable of error में हमारे पास है ऐक है तो देखिए इस ने प्रोपागोशिकित कि हम कुछ partial which सबसे पहला वह उनने ट्राइट इस नहीं कॉन सा error कर दिन सम्ट चीक है सेकिंड नंबर पर हमने ट्राई किया था सॉल किया था एर्र इन सब्ट्रेक्शिन या फिर आप कह सकते हो एर्र ने डिफ्रेंस थर्ड पर हमने डिस्किस हिया था और अब जो हमाना एक पार्ट जो मुने बिल्गुल लास्क्रास में किया था लास्क्रास का जो टॉपिक था हमारा वो था एर्र इन डिटीजर यह चारो पार्ट जो थे हमने लास्क्रास इसमें सॉल्ट कर चुके हैं ठीक है तो आपको क्या करना पड़ेगा पहले अगर कोई प्राउब्लम है इसमें वीक सीट टॉपिक में कोई डाउट है तो आपके आपके पहले एक परियाप लिंक्स हैं देस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबिन है आपके पास वहां से आपके यह चारूट कर सकते हो ठीक है अब हमारे पास तुछ पावर्स वाले फंक्शन होगे अब उसमें हम क्या चारूट करते हैं अब हमसे बोला जाता है कि हमें इसके लिए यह error find out करना है ठीक है तो error कैसे निकालेगे error के लिए हमारे पास यह point होगा सबसे पहले क्या करना है आपको log की कुछ properties बतादगा हूँ एक दो property जो हमने हमें basically use करनी है अगर हमारे पास कुछ function है इस तार से means log of a.b अगर function यह होता है अगर हमारे पास function है log of a plus log of b से चीक है तो पहले ही कुछ important चीज है आपको इह clear करना हुआ अगर हमारे पास function है log of a by b चीक है then we will write it log of a minus log of b चीक है तो यह चीज़े आपको याद रहती है और एक और function है हमारे पास जैसे अगर कोई function है उसमें कुछ पावार है बसका then we will write this function like that चीक है तो यह points आपको clear होने चाहिए अगर हमेरे topic आगे बढ़ना है तो points जो है यह हमारे clear होने चाहिए चीक है दि तो एक पार यहने note कर लिए तो हम उसके बाद आगे बढ़ते है हो गया चलिए बढ़ते हैं तो देखिए यहां पर हमारे पास क्या है function है क्या है division में भी और powers में भी है तो मैंने अभी आप से discuss किया था log की property के बारे में तो आप क्या करते है चलिए log ले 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 लेते हैं taking log on both sides so we can write log x is equal to log of a raise to power m divided by b raise to power m ठीक है तो आपका जो function है वो इस तरह से representation कर दिया log लेने की बारे लेते हैं अब क्या करना है आपको अभी अभी मैंने आपस log की property discuss की लिए log of x जो होगा वो क्या होगा देखो यहां पर क्या है log of a divided by b तो हम भी से क्या लिए log of a minus log of b ठीक है अब आगे क्या करना है हम तो दुबारों से आपके पास आपके पास आपके पॉइंट आता है पॉइंट आप रिप्रेसेंट करोगे आपके आपके पावर आ रही है पावर को आपके लेके आपके तो log of a ठीक है minus n log of b यहां तो clear हुआ अब क्या करते है dear students अपना हमने इसका differentiation करना है क्यों करना है क्यों क्या है log अपने क्या करना था और error के हम नीव होते थी इसकी is functionally direct ठीक है तो क्या करना पड़ेगा इसका differentiation करते है differentiation करेंगे both sides to differentiated we will get on differentiating both sides the result will be like that D log of X is equal to same process as here N log of A minus D N log of B ठीक है यह result आपा है आपका अब क्या अगर मैं आपको differentiate करते हैं तो देखो एक चीज़ यहाँ रखना है आपके पास तो differentiation होता है अगर हम बात करते हैं D by D X of log X ठीक है अगर function हमारे पास इस तरह से होता है तो इसका लिए basic differentiation हम यूज करते हैं हम लिख सकते हैं देल X by X देखो यहाँ पर तो था D X था ठीक है तो D X के respect ने किया तो D X हमारे पर solve out हो गया लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर मन आसको प्रूंशन दीए हम इसके respect में differentiate करते हैं तो इसके लिए और यहाँ पर आपके पास क्या था है यहाँ पर आपके पास M क्या था power था पांसरेंट होगा no change then we can try DAL A by A ठीक है तो आगे आपके पास है N एमने as-fat इस रखना है फिर आपके पास है DAL B by B यह result आता है ठीक है तो यहाँ से आपको क्या करता है अब हमने पास एक पॉइंट आता है कि हमें यह किसी भी quantity को वर solve out करना है न तो error कोना maximum value को हमने उसे resolve करना होता है maximum value को error को हटाना होता है तो maximum value को हटाने के लिए हम जाब होता है यहाँ पर जो negative sign है हम यूज दर लेंदे generally say plus A तो हमारे पास result आता प्लस माइनिस गालेक्स is equal to M dal A by A plus minus plus minus N dal Vy यह result आता है आपका यह पिर आप चाहूता आप यह कह सकते हो कि दोनों से प्लस माइनिस से multiply करना है multiply करोगे तो result आपके पास क्या आएगा minus यहाँ पर तो यह minus ही रहेगा अब इसे सौल आउट करोगे result क्याएगा plus minus N dal A by A minus plus N dal Vy by B अब minus plus है plus minus है बात एक ही है तो ठीक है हम इसे represent कर सकते हैं कुछ इस तरह से कि dal X by X जो होगा अब हमारे पास यह क्याता है plus minus dal X by X यह जो result होता है हमारा अब यह z हमें बता है plus minus dal A plus N dal Vy by B यह final answer होता है तो यहां से हम क्या कर सकते हैं इस तरह से हम क्या करेंगे error हम find out कर सकते हैं कब जब हम X by X वाक करेंगे आपके ने comment box में comment करके कुछ लेना बाकी पहले करने प्रिस पटावट से नॉट कर लेजी फिर इस पर बेस हम इकादल निमारिकल देख लेए देखे लेते हैं अब हम क्या करते हैं इस टॉपिक पर बेस कोई नुमारिकल देख लेते हैं वह से तो वहारे टॉटस आ है बड़न क्या करने हैं देखते हैं हमारे point आगे का क्या आता है देखे लिए हमारे पास तो कोई एक्जाम्पल है एक्साम्पल हम इस तो करते हैं कि हमारे पास कोई quantity x ठीक है एक्स की जो हम रिप्रसेंटेशन करते है एक्स के रिप्रसेंटेशन है हमारे पास कुछ इस तरह से x is equal to a square ठीक है परस्षी कहता है कि हमें क्या करना है percentage error find out करना in the values of a, b and c sorry not in the values of a, b and c हमें percentage error जो find out करना को करना है x की value percentage error क्या होता कब a के लिए जो हमेरे पास percentage error percentage error in a is equal to 2% अगर हम बाख करते है b के बारे में ठीक है अगर हम बाख करते है b quantity के लिए error की हम consider करते है like that is 3% और अगर हम बाख करते है c के error के बारे में that we can consider this is 4% ठीक है हमें find out करना है हमें find the percentage error in percentage error in value of x ठीक है x के लिए में percentage error find out करना है सबसे पहला basic point जो अपर यह होगा कि आप यहाँ पर identify करो कि x जो है quantity हमें किस तरा स्टेक function हमारे पास x का है x हमारे पास क्या है a square b q divided by root c अब यहाँ पर क्या आपका division में आ रहा है कि कहा है यहाँ पर division p है और division के साथ सब क्या है आपका exponents भी है powers भी है तो देखो dal x जैसे जैसे मैंने पिक्चे वाली तो अभी direction कर आई थी ना उसी direction में उसी concept का मैं को यूज करने हमके तो dal x by x क्या होगा यहाँ पर क्या है power क्या है 2 तो 2 डैल a by a ठीक है अब यह तो divide नहीं है तो इसका क्या है आपको उटी थोड़ देर पहले रोहा हमने किया था a m divide by b है इसे हमने solve किया था तो हमारे पास जो error आया था नहीं इसके लिए हमने use किया था m value by a plus n by by b कुछ इस तरह से हमने इसे solve किया था किया था ना तो वही concept हमने use करना है it doesn't matter the quantity is a divisor multiplication ठीक है हमें बस main point यह देखना है कि flip ना प्रसे है हमारे पास plus का use करना है तो plus power root है root को में सकते हैं आपर 1 by 2 और dal c by c अब question में हमारे पास एक problem यह आती है ना तो हमें dal a given ना हमें a value given ना ही dal b और b और ना ही dal c तो अब क्या करना है dear आपको एक छोटा सा point देखना है question में percentage error given है a b c t no take और आपको याद होगा मैंने आपसे बोला था कि last classes की वीडियो में मैंने आपको बदाया था कि percentage error से हमारे पास related question होते है तो basically dal a y into 100 कर देते हैं percentage error आ जाता है और इनके साथ करना है तो क्या करते हैं और बोग साथ की वीडियों multiply by 100 like that in that case wizard will be like dal a by a into 100 plus 3 dal b by b into 100 plus और हमारे पास आगे है 1 by 2 then dal c by c into 100 यह result होता है मारा अब यह जो result होता है अब परसंटेज है रहागा क्यों आगा तो यहां पर related error है और multiply क्या है 100 अब क्या करोगे आप कुछ नहीं करना 2 as it is दिखी dal a by a into 100 यह कहा परसंटेज है इस the value of a कितना है 2 तो हमने की use करना है 2 प्लस 3 है आगे आगे कहे dal b by a into 100 कितना है 3 है dal b के लिए यह हमारे पासो results है यह भी use करता है dal a by a into 100 ऐसे कि इसका हो पर dal b by b into 100 और इसके लिए भी अगर आप represent करते तो dal c by c into 100 यह भी points हो सकते है आपके पास आप इस तरह से simple लेकर चलो या इस तरह से चीटिमांट करो चीक है तो आगे कहता हमारे पास इसके लिए हमने देखा 3 यहांपर है और आगे में बात करते dal b by b into 100 यह हमारे पास 3 है प्लस आगे हमने इतने 1 by 2 ठीक है अब क्या है हमारे पास del c by c del c by c कितना है हमारा del c by c हमारा 4 into 4 तो solution रखे वजे कुट्या आगा 4 प्लस 9 plus 2 finally answer कितना आगा आगा बस del x by x into 100 तो इस एड कितना हमारे तो finally क्या आगा सुतने है percentage earn in x equals to kya है 11 ठीक है यह आपका final answer होगा फटा बट से not कर लीजे इसे ठीक है इसके बाद हमें एक निमारी के लोड़ डिस्कुस करेंगे इसके लिए हमारा जो concept है वो clear होगा main point main point main point topic है है कि हमारा concept clear होना से computer channel ही हमारा concept of physics by रजिस्कोषिक concept somat is clear कर रहे होगे यह ना ठीक है तो फटा बट से not कर लीजे इसके लिए को यूना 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 अब एक point हो में एक को निमारी के लावर स्वाज़ हो कर लेके इसके लिए इसके लिए से मारा परदा सब्सक्राइब बन सकता हो clear होगे चलिए मैं आपकर देता हूं इसे चलिए देखने हैं second question जो है ना हमारा वो तो चीस तरह से है कि हुए time period दीवर है 1 by 2 by root l by g एक चीज़ याद होगी आपको क्या कि यह जो formula था simple pendulum के लिए time period का formula होता है ठीक है अगर यह confusion दिर रहा है तो हमारे पास दूसरा भी question है इसके लिए हम यह भी use कर सकते हैं कि जो कोई spiral body है उस कहें कि हमारे बास 4 by earth square है ठीक है main point जो है वो यह है इन percentage कैसे find out करेंगे कब जब exponents की बात आए ठीक है तो अभी हम इसको use करते हैं क्योंकि यह थोड़ा complicated लग रहा है दिखने है वह तो simple सा था ठीक है तो question कहता है कि percentage आरर percentage आरर in time period this is equal to 2% ठीक है आगे हमारे पास है percentage आरर in length ठीक है length यह L जो होगी यह पर length होगी इसकी pendulum की जो length होती है हमारे पास वह हमारे पास विवान हैं consider कर लेते हैं this is 3% ठीक है अब question कहता है find out percentage आरर in ठीक है percentage आरर find करना है किसमें in the value of g g क्या होता है यहां में g होता है acceleration due to gravity ठीक है जी है तो पहले आपको यह checkout करना है functions में questions में given क्या क्या आपको percentage आरर time period का given 2% length का given 3% find out करना है g का अब आपको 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 आप आपको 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 Chandler आपको आपको 4 % in the value of . इतना हागा result हागा result हागा 7 यह होँद आपको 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 नौट कर ली जी है, हो गया, कर लिया रोड, मिलते है next class में, तब तक लिए, goodbye, take care, और एक आम यारूं रखना है, क्या करना है, concept clear करना है, एको इस दाउट आथा comment box में comment करके पूछ लेना, और bell icon को प्रेस करना, okay, मिलते है next class.